Hello everyone, welcome to Unlock Art Food and Travel. आज के वीडियो में हम Veg pizza बनाने वाले हैं, तो चलो फिर उसकी रेसिपी शुरू करते हैं। Veg pizza बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स लगेंगे वो है Pizza ब्रेड, ये आपको बाज़ार में इजीली अवेलेबल मिलेगा, tomato ketchup, chilli flakes, Shimla मिर्च, corns, onion, tomato, pizza sauce and cheese. सबसे पहले हमने पैन में बटर ऐड किया है। बटर मेल्ट होने के बाद हम उसमें कॉर्न्स को ऐड करेंगे। अगर आप आर्ट फूड एंड ट्रैवल में इंटरेस्टेड हो और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. आपको यहाँ पे इनके रिलेटेड नए नए वीडियोस देखने मिलेंगे। इसी तरह जो सारी वेजिटेबल्स हैं हम उनको हाफ कुक कर लेंगे। Pizza बेस को नाइफ से हम होल्स करेंगे और उसके ऊपर हम Pizza सॉस को स्प्रेड करेंगे। अब हम उस पर चीज़ स्प्रेड करेंगे और जो टोमेटो हमने हाफ कुक किए थे हम उसको अभी ऐड करेंगे।
अब जो कैप्सिकम, अनियन एंड कॉर्न्स है हम उसको भी यहाँ पे ऐड करेंगे। आप अपने मन से कोई भी टॉपिंग्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अब इसके ऊपर हम अगेन चीज़ स्प्रेड करेंगे और टोमेटो केचप को भी स्प्रेड करेंगे। अब एक पैन में बटर डालकर Pizza बेस जो है वो बेक होने के लिए रख देंगे एंड उसके ऊपर चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब हम पैन को कवर करेंगे आठ से दस मिनट तक के लिए एंड गैस की जो फ्लेम है उसको स्लो टू मीडियम पे रखेंगे। दस मिनट के बाद Pizza को निकाल कर उसके नीचे हम कोई प्लेट रख देंगे and again five to seven minutes के लिए Pizza को हम कुक होने के लिए रखेंगे। अब Pizza अच्छे से बेक हो चुका है। अब हम इसको फोर पीसेस में कट करेंगे।
Now it's ready to eat. अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट एंड मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Till then, good bye.